अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Haider Tech. आज के इस एपिसोड में मैं आपको जंगल में हाइकिंग के लिए यूज होने वाले कुछ अमेजिंग gadgets के बारे में बताने जा रहा हूं। So let's begin. Multi tool blade knife. दोस्तों ये जो गैजेट आप देख रहे हैं ये देखने में तो एक गन लगती है, लेकिन असल में ये एक बहुत ही यूजफुल मल्टी टूल है। इसकी शेप एक राइफल की तरह बनाई गई है। ये गैजेट एक किट के अंदर मौजूद होता है जिसमें इसके सारे पार्ट्स और टूल्स मौजूद होते हैं। इस राइफल शेप गैजेट के अंदर एक स्क्रू ड्राइवर, बोतल ओपनर और एक शार्प नाइफ मौजूद होता है। इसे हाई क्वालिटी स्टेनलेस स्टील से बनाया गया है जिसकी वजह से ये रस्ट प्रूफ होता है और इसके अलावा ये बहुत ही शार्प होता है। आप इसे एक की चैन के तौर पर अपने कीस के साथ भी लगा सकते हैं। ये मिनी टूल देखने में जितना सिंपल लगता है उतना ही यूजफुल भी है। हंट 4.0। दोस्तों ये जो गैजेट आप देख रहे हैं इसे अमेरिका की एक कंपनी ने डिजाइन किया है। इसे स्पेशली जंगल में हाइकिंग के लिए यूज किया जाता है। ये गैजेट एक मल्टी टूल गैजेट होता है जिसके अंदर टूल्स के साथ साथ एक लाइटर और फ्लैश लाइट भी मौजूद होती है। इसकी सबसे खास बात यह है कि ये गैजेट वाटर प्रूफ और फायर रेजिस्टेंट होता है। इसके अलावा इसमें हाई क्वालिटी फ्लैश लाइट लगाई गई है जो कि सात घंटे तक मुसलसल तेज रोशनी देती है। अगर इसके मल्टी टूल की बात की जाए तो इसमें स्क्रू ड्राइवर, बोतल ओपनर और फिशिंग रोड रिपेयरिंग जैसे दस टूल्स मौजूद होते हैं। ये गैजेट रिचार्जेबल होता है और इसे एक दफा चार्ज करने के बाद कई घंटों तक मुसलसल यूज किया जा सकता है। लेदरमैन सिग्नल। दोस्तों लेदरमैन सिग्नल दरअसल एक मल्टी टूल गैजेट है। इसकी सबसे खास बात यह है कि ये मल्टी टूल बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है। आप इसे आसानी से अपने बैग के अंदर रख सकते हैं। इसके अलावा इस मल्टी टूल में वो तमाम टूल्स मौजूद हैं जिन्हें मोस्टली हाइकिंग के दौरान यूज किया जाता है, जैसे कि knife, saw, screwdriver, hammer, bottle opener और वायर कटर वगैरह। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसके अंदर एक लाइटर और सिग्नल फाइंडर भी मौजूद होता है जिसकी मदद से आप इमरजेंसी की सूरत में सिग्नल वाली जगह का पता लगा सकते हैं। ये गैजेट सच में कमाल का है। कैंप स्टोव टू। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि हाइकिंग के दौरान रात के वक्त आग मस्ट जलाई जाती है। ये जो एडवांस स्टोव आप देख रहे हैं इसे खास तौर पर हाइकिंग लवर्स के लिए बनाया गया है। ये दरअसल एक रिचार्जेबल डिवाइस है जिसके अंदर लकड़ियां डालकर ना सिर्फ आग जलाई जा सकती है बल्कि इसे एज ए चार्जर और फ्लैश लाइट भी यूज किया जा सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि आप इन लकड़ियों के ऊपर टी मेकिंग और कुकिंग वगैरह भी कर सकते हैं। इस डिवाइस में छब्बीस सौ एम ए एच की बैटरी लगाई गई है जिसकी मदद से इसे कई घंटों तक लगातार यूज किया जा सकता है। वेल, कैंपिंग के दौरान आग जलाने के लिए इससे बेहतर चीज और कोई नहीं हो सकती।
इमरजेंसी स्लीपिंग बैग। दोस्तों अगर आप जंगल में हाइकिंग करने के लिए जा रहे हो तो आपके पास स्लीपिंग बैग का होना बहुत ज़रूरी है। ये जो गैजेट आप देख रहे हैं ये एक बहुत ही एडवांस स्लीपिंग बैग है। देखने में तो ये एक छोटा सा बैग लगता है, लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि इसके अंदर एक शख्स आराम से सो सकता है। इसे एक प्रोटेक्टिव कवर भी कहा जा सकता है। इमरजेंसी की सूरत में आप इसे अपने आप को कवर करने के लिए यूज कर सकते हैं। और मजे की बात यह है कि ये बैग हीट रिफ्लेक्टिव होता है, इसे ना तो गर्मी अंदर आ सकती है और ना ही सर्दी। प्लस ये बैग वाटरप्रूफ भी होता है, इसलिए इसे बारिश में भी आसानी से यूज किया जा सकता है। पोर्टेबल कैंप फायर। दोस्तों हाइकिंग के दौरान सबसे बड़ा मसला लकड़ियां जमा करके इन्हें जलाना होता है और ख़ास तौर पर रात के वक्त लकड़ियां ढूंढना और भी ज़्यादा मुश्किल होता है। इसी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए अमेरिका की एक कंपनी ने ये पोर्टेबल कैंप फायर ईजाद की है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इसकी मदद से आप बगैर किसी मेहनत के कभी भी और कहीं पर भी आग जला सकते हैं। इस कैंप फायर में आर्टिफिशियल स्टोन्स मौजूद हैं जो देखने में बिल्कुल कोयले की तरह लगते हैं। जैसे ही आप इन पर लाइटर जलाते हैं इस कैंप फायर में फौरन आग लग जाती है। मज़े की बात यह है कि इसकी ना तो कोई स्मेल होती है और ना ही धुआं, और इस गैजेट से पाँच घंटे तक मुसलसल आग जलाई जा सकती है। ये सच में कमाल है। ग्रेविटी प्योरीफायर। दोस्तों अगर आप जंगल में हाइकिंग के लिए जाते हैं तो वहाँ अक्सर पानी अवेलेबल नहीं होता और अगर कहीं पानी मिल भी जाए तो वो पीने के काबिल नहीं होता। लेकिन ये जो स्मार्ट गैजेट आप देख रहे हैं इसकी मदद से आप हाइकिंग के दौरान हंड्रेड परसेंट प्योर पानी पीने का मजा ले सकते हैं। ये असल में एक वाटर प्योरीफाइंग डिवाइस है जो कि पानी के अंदर मौजूद वायरसेस और बैक्टीरिया को कंप्लीटली खत्म कर देती है। इस फिल्टर में एक बैग लगा होता है जिसके अंदर टू पॉइंट सिक्स गैलन की कैपेसिटी मौजूद होती है। ये फिल्टर सिर्फ चंद मिनट्स के अंदर पानी को प्योरीफाई करके पीने के काबिल बना देता है। मजे की बात यह है कि आप इस फिल्टर को फोल्ड करके आसानी से अपने बैग में रख सकते हैं। ये गैजेट रियली बहुत यूजफुल है। E S S C A H one. दोस्तों अगर हाइकिंग gadgets की बात की जाए तो इनमें नाइफ का नाम टॉप ऑफ द लिस्ट आता है। वैसे तो आप सबने बहुत से हाइकिंग नाइफ्स देखी होंगी, लेकिन क्या आपने कभी इस शेप का नाइफ देखा है? फर्स्ट क्लास में तो ये एक टॉय लगता है, लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस नाइफ के अंदर एक रेगुलर नाइफ वाले तमाम फीचर्स मौजूद हैं। इसे स्टेनलेस स्टील से बनाया जाता है और ये नाइफ इतना शार्प है कि सख्त से सख्त चीज को भी आसानी से काट लेता है। इसकी शेप एरो की तरह बनाई गई है और इसे एक स्क्रू ड्राइवर और बोतल ओपनर के तौर पर भी यूज किया जा सकता है। एनीवे जो भी हो, ये जंगल गैजेट वाकई में इनक्रेडिबल है। survival बेल्ट 2.0। दोस्तों वैसे तो आप सबने पेंट के साथ बहुत से बेल्ट्स यूज किए होंगे, लेकिन इस जैसा अमेजिंग बेल्ट आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा।
इसे खास तौर पर हाइकिंग पर जाने वाले लोगों के लिए बनाया गया है। देखने में तो ये एक स्टाइलिश बेल्ट से ज्यादा कुछ नहीं लगता, लेकिन इसके फीचर जानकर आप सब हैरान हो जाएंगे। इसमें एक नाइफ, बोतल ओपनर, फ्लैश लाइट और इवन फायर स्टार्टर भी मौजूद होता है। ये सारी चीजें इस बेल्ट के होल्डर वाली जगह पर लगाई जाती हैं। जैसे ही आप इसे ओपन करते हैं तो आपको एक शार्प नाइफ नजर आएगा और इसके साथ एक बटन लगा होता है जिसे दबाने पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। वेल, ये बेल्ट रियली बहुत अनयूजुअल है। ट्रैक रोल। दोस्तों, हाइकिंग के दौरान सबसे मुश्किल काम रात के वक्त ज़मीन पर सोना होता है और ख़ास तौर पर सर्दियों में तो ये चीज़ और ही डिफ़िकल्ट हो जाती है। लेकिन अगर आपके पास ये गैजेट मौजूद हो तो आपकी ये प्रॉब्लम इजीली सॉल्व हो जाएगी। ये बेसिकली एक स्लीपिंग बैग होता है जिसके अंदर इन्फ्लेटेबल मैट्रेस के साथ साथ बिल्ट इन पंप भी मौजूद होता है। इस, इसकी मदद से आप इजीली मैट्रेस के अंदर हवा भर सकते हैं। जब इसके अंदर हवा भरते हैं तो ये मैट्रेस चार इंच तक मोटा हो जाता है। इसके अलावा इस बैग की दोनों साइड्स पर जिप्स भी लगी होती हैं, जिन्हें बंद करने के बाद ये बिस्तर आपको कंप्लीटली कवर कर देता है। इसके अंदर एक पर्सन आराम से सो सकता है। वेल, हाइकिंग के दौरान सोने के लिए इससे जबरदस्त चीज और कोई नहीं हो सकती। स्वीट फायर। दोस्तों, अगर माचिस की बात की जाए तो आमतौर पर इसकी तीलियां कुछ सेकंड जलने के बाद खत्म हो जाती हैं, लेकिन क्या आपने कभी कोई ऐसी मैच स्टिक देखी है जो मुसलसल पंद्रह मिनट तक जलती रहे? वेल, ये जो माचिस आप देख रहे हैं ये दूसरी माचिसों के मुकाबले में बहुत ज्यादा डिफरेंट है। इसकी खास बात यह है कि ये एक दफा जलने के बाद लगातार पंद्रह मिनट तक जलती रहती है। इसे गन्ने के वेस्ट और वेजिटेबल वैक्स से बनाया जाता है। आप इसे जंगल में आग जलाने के लिए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और मजे की बात यह है कि अगर लकड़ियां गीली भी होती हैं तो ये माचिस बुझती नहीं है और इन गीली लकड़ियों को भी आसानी से आग लगा देती है। ये मैच स्टिक वाकई में बहुत ज़बरदस्त है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी हैदर टीवी पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।